हेलो वी एर्स आज की वीडियो में प्याज की सबजी कैसे बनाते हैं की वीडियो बनाई है मुझे आसा है आप सभी को बहुत पसंद आएगी ये बिना हल्दी की प्याज की सबजी है देखें कितने अच्छी लग रही है ये इसमें मैंने हल्दी नहीं डाली फिर भी ये लाल रंकी है ये देखिए जब कभी आपके पास सबजी नहीं हो बजार जाने का टाइम नहीं हो तो आप ऐसे प्याज की सबजी बना सकते हैं और ये बहुत जल्दी बनती है सबसे पहले हमने ये प्याज को काट लिया है इसके पीच थोड़े बड़े काटेंगे ये देखिए ये च्यार या पांच प्याज है ये ऐसे इसको साप काट के दो कि मैंने त्यार कर लिया है अब यह मैंने दो चम्मच खाने वाली चम्मच से दो चम्मच तेल नापपा है यह यानि आदी कडची गैस के फ्लैम को धीमा रहने देंगे अब तेल गरम वो जाएगा जब इसमें हम जीरा एड करेंगे यह बहुत आसान है और बहुत जल्दी बनती है और खाने में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी होती है यह देखिए मैंने इसमें जीरा एड किया है कि देरे देरे इसको आसे चला के देखेंगे गैस को दीमा ही रहने दें और तेल इतना ही लिया है हमने जितनी अमेज किया हो सकता है यह देखिए जीरा पक के त्यार हो गया है अब इसमें हम यह कटी वी प्याज एड करेंगे यह थोड़ी सी चीज में ही बहुत अच्छी सबजी बन जाती है इसमें ने टमाटर की जूर्ट पढ़ती है ने लसन की पढ़ती है सिर्फ अकेली प्याज की सबजी है यह और खाने में तो बहुत जादा टेस्टी होती है यह आपके पास जब भी कभी सबजी ने हो तो आप ऐसे सबजी बना सकते हैं प्याज की और इसमें आठ या दस मिन्ट लगेंगी इसमें आदी चम्मच लाल मिर्च पाउड डालेंगे हम और आदी से थोड़ी सी जादा नमक डालेंगे इसमें चम्मच इसमें हल्दी पाउडर नहीं डालना है यह लाल मिर्च से ही बहुत अच्छी बन जाएगी इसका अच्छा रंग जड़ जाएगा लाल मिर्च से ही बाद में देखना इसका कैसा रंग होगा अभी तो फीका फीका लग रहा है इसको अच्छी तरह से मिला लेंगे यह देखिए इसमें अच्छी तरह से हम कड़्ची चलाके अब इसको रखके रखेंगे हम इसको एक है दो मिन्ट के बाद फिर चेक करेंगे गैस को दीमाई रहने दें देखिए दो मिन्ट के बाद यह ऐसे लग रही है देरे और भी रंग चड़ेगा अभी तो लाल मिर्च का अब इसको थोड़ी दिर और पकाएंगे हम दो तिन मिन्ट और पकाएंगे अब इसको यह देखिए अब और भी ज्यादा रंग चड़ गया है लाल मिर्च का हमने इसमें हाल्दी पाउडर नहीं डाला है फिर भी देखो इसका रंग कैसा लाल हो गया है अब यह हमारी पक्के त्यार हो गई है यह देखिए शुरू में ते बहुत जादा लग रही थी अब यह थोड़ी सी हो गई है पकने के बाद यह देखिए नीचे बिल्कुल तेल नहीं है जितना हमें तेल के आओ सकता थी उतना ही हमने तेल डाला था इसमें जड़ा तेल नहीं डालना है यह देखिए यह पक्के त्यार हो गई है अब मैं इस प्लेट में डालके दिखाऊंगे आपको इसका रंग यह देखिए खाने में तो बहुत ज़्यादा टेस्टी है और कोई जंजट नहीं है बहुत जल्दी बनती है यह देखिए कितने अच्छी लग रही है अगर मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करना और एक बर बना के जरूर देखना एक बर बना लिया तो आप इसको बार-बार बनाएंगे ऐसे ही कि देखिए मेरी वीडियो को देखने के लिए सभी का धन्यवाद